नमस्कार दोस्तों, good morning to all of you. कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग अच्छे ही होंगे। और एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है examshala के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर डेली current affairs सेशन में। जी हाँ, लेकिन अगर अभी तक आप लोगों ने examshala का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप examshala का चैनल सब्सक्राइब करिए, और अगर आप लोगों ने अभी तक examshala का ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो आप examshala का ऐप डाउनलोड करिए। मेरी आवाज आप लोगों को क्लियर आ रही है? जल्दी से चैट बॉक्स में जल्दी से बता दीजिए कि मेरी जो आवाज है वो आप लोगों तक क्लियर आ रही है या नहीं आ रही है, जल्दी से बताओ। हाँ, स्पीड से बिल्कुल। फिर आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। आज का सेशन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट सेशन है आज का। मतलब जितनी भी न्यूज है ना सारी बहुत अच्छी है। हाँ, good morning Bhavika ji, good morning Arun Arya, good morning Rewa Tiwari, very good morning, very good morning to all of you. आप सभी लोगों का स्वागत है examshala के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर से। और आज की जो पहले न्यूज है ना, आज की जो पहले न्यूज है वो काफी इंपॉर्टेंट होने वाली है। Spain passes Europe's first menstrual paid leave law. मतलब स्पेन जो है ना, स्पेन यूरोप की ऐसी पहली कंट्री बन गया है जो वुमेन के लिए मेंस्ट्रुअल पेड लीव से रिलेटेड एक्ट जिसने अपनी पार्लियामेंट में पास किया है। मतलब देखो, पीरियड्स के दौरान वर्क प्लेसेस पे फीमेल के साथ में जो प्रॉब्लम्स होती है ना, उस चीज को प्रायोरिटी में रखते हुए स्पेन की गवर्नमेंट ने अपनी पार्लियामेंट से एक एक्ट पास किया है और उस एक्ट का नाम है मेंस्ट्रुअल पेड लीव। मतलब इसमें क्या होगा, इसमें आपको पीरियड्स के दौरान जो है वो तीन दिन तक की छुट्टी मिलेगी। और यूरोप, मतलब स्पेन जो है यूरोप की ऐसी पहली कंट्री है जिन्होंने ये जो एक्ट है वो पास किया है। इसके अलावा और भी कुछ कंट्रीज है जिन्होंने ये एक्ट पास किया है, लेकिन वो यूरोप के नहीं है, जैसे Zambia, Indonesia and Japan. Zambia, Indonesia और जापान जैसे देशों ने भी मेंस्ट्रुअल पेड लीव को लेकर अपनी पार्लियामेंट से एक्ट पास किया है। अच्छा, अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि क्या भारत की जो पार्लियामेंट है, क्या उन्होंने इस तरह का कोई कानून बनाया है? तो नहीं बनाना है, नहीं बनाया है। तो आपको याद रखना है कि इंडिया की पार्लियामेंट ने इस तरह का कोई कानून नहीं बनाया है। इस तरह का एक केस जो है ना वो सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है। 24 फरवरी को सुप्रीम कोर्ट जो है उस पर अपना डिसीजन देगा। लेकिन हाँ, केरला ने अपने स्टेट लेवल पर जो है मेंस्ट्रुअल पेड लीव को लेकर एक कानून जरूर बनाया है। कुछ प्राइवेट कंपनीज भी हैं जिन्होंने अपनी कंपनीज में इस तरह के कानून बनाए हैं। तो मुझे लगता है कि ये बहुत अच्छी पहल है जो स्पेन ने शुरुआत की है, क्योंकि ये काफी जरूरी भी है ना।
हम्म, काफ़ी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है वुमेन को वर्क प्लेस पर पीरियड्स के दौरान। तो आपको याद रखना है कि स्पेन जो है यूरोप की पहली कंट्री बन गई है मेंस्ट्रुअल पेड लीव पर लेकर, जो एक्ट लेकर आई है, कानून लेकर आई है। इसमें कोई डाउट हो, कोई दिक्कत हो तो बताइए, फिर आगे बढ़ते हैं। कोई भी ऐसा पॉइंट जो आपके समझ में ना आया हो, फिर आगे बढ़ते हैं। हाँ, good morning Pooja Meena, good morning Riya Tiwari, good morning Gaurav Chaudhary, very good morning, good morning to all of you. चलिए शुरू करते हैं जो अगला टॉपिक है। अगला टॉपिक क्या कहता है? हम्म अगला टॉपिक रिलेटेड है धर्मा गार्जियन 2023 एक्सरसाइज को लेकर। ये जो एक्सरसाइज है ना धर्मा गार्जियन, ये इंडिया और जापान के बीच में होने वाली एक्सरसाइज है। किसके बीच में होने वाली एक्सरसाइज है? इंडिया और जापान के बीच में होने वाली एक्सरसाइज है, जिसका नाम है धर्मा गार्जियन 2023 एक्सरसाइज। और जो ये एक्सरसाइज है ना वो जापान के शिगा प्रोविंस में हुई है इस बार। हम्म जापान में प्रोविंस है, आपको नाम याद रखना है कि जापान का एक प्रोविंस है जिसका नाम है शिगा प्रोविंस। तो जापान के शिगा प्रोविंस में जो धर्मा गार्जियन एक्सरसाइज है ये हुई है। डेफिनेटली अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा ना तो सिर्फ यही बनेगा कि ये जो एक्सरसाइज है वो कौन से दो कंट्रीज के बीच में होती है। मुझे नहीं लगता कि एग्जाम में ये पूछेगा कि ये कहाँ पर हुई है, तो आपको याद रखना है। फिर भी मैंने आपको बता दिया सीगा प्रोविंस जापान में हुई है। और ये इस एक्सरसाइज का मतलब जो 2023 में जो एक्सरसाइज हुई है ये इसका फोर्थ एडिशन है, ये इसका चौथा एडिशन है। और ये जो एक्सरसाइज है वो किस किस के बीच में होती है? इंडिया और जापान के बीच में होती है। आपके लिए होमवर्क है, आपको बताना है कि इंडिया और जापान के बीच में धर्मा गार्जियन के अलावा और कौन कौन सी एक्सरसाइज होती है। कल हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे, तो इसके बारे में आपको थोड़ा सा पढ़ना है कि इंडिया और जापान के बीच में धर्मा गार्जियन के अलावा और कौन कौन सी एक्सरसाइज होती है। तो अभी के लिए धर्मा गार्जियन इंडिया और जापान के बीच में होती है, इस बार ये इसका फोर्थ एडिशन है। डेफिनेटली आपकी समझ में आया होगा, इसमें कोई डाउट हो, कोई दिक्कत हो तो बताइए। आगे बढ़े, बोलो। हम्म चलो ठीक है, बढ़ जाते हैं। ये भी काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है आज की क्लास का, और ये भी इस तरह का आप ऐसा मान सकते हो कि पहला प्लांट है भारत में जो जो मतलब वेस्टेज होता है ना, वेस्टेज को हाइड्रोजन गैस में चेंज करना है, और ये जो प्लांट है वो पुणे में डेवलप हो रहा है। इसमें कोई डाउट? देखो आप खुद ही आइडिया लगाओ कि किसी भी सिटी में, किसी भी छोटे मोटे शहर में अगर हम पूरे दिन का देखा जाए तो पूरे दिन का कितना कचरा या कितना वेस्टेज जो है वो इकट्ठा हो जाता है, आप आइडिया लगाओ। हम्म आप देखोगे कि हर रोड पर थोड़ी दूर चलने के बाद में ना एक बड़ा सा डस्टबिन रखा हुआ है कि गीला कचरा यहाँ पर डाले, सूखा कचरा यहाँ पर डाले, वगैरह वगैरह।
तो अगर जो वेस्टेज है अगर उसको हम रिसाइकल कर पाए तो कितनी अच्छी बात है, नहीं तो जो इतना सारा वेस्टेज जाएगा कहाँ, हम्म? ये फिर पोल्यूशन ही क्रिएट करेगा ना। लेकिन अगर वो रिसाइकल हो जाए तो इससे अच्छी बात कुछ नहीं है। तो इसी कड़ी में जो है वेस्ट को हाइड्रोजन गैस में चेंज करने का एक प्लांट जो है वो पुणे में लग रहा है। कहाँ पर लग रहा है? पुणे में। और ये इस तरह का भारत का पहला प्लांट है जो वेस्टेज को हाइड्रोजन में चेंज करेगा। आई बात समझ में? देखो वेस्टेज को अदर गैसेज में चेंज करना, तो आपने इस तरह के प्लांट तो सुने होंगे ना, हम्म, जैसे मीथेन में चेंज करना, इस तरह के प्लांट आप बायोगैस में चेंज करना। जनरली अगर हम वेस्टेज की बात करें तो उसको बायोगैस में चेंज किया जाता है, जनरली भारत में इस तरह के प्लांट हैं। लेकिन वेस्टेज को हाइड्रोजन में चेंज करना, हाइड्रोजन इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हाइड्रोजन जो है ना वो मोस्ट एफिशिएंट फ्यूल है, मतलब इसका जो आउटपुट है ना वो काफी ज्यादा है। अभी आप देखोगे कि भारत में हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन भी स्टार्ट होने वाली है 2023 में ही, तो शायद इसीलिए जो है वेस्टेज को हाइड्रोजन में चेंज करने को लेकर एक प्लांट लगाया है, कहां पर? पुणे में। डन। हम्म, और ये जो प्लांट है वो एक प्राइवेट कंपनी है जो जो इस मतलब आप ऐसा मान सकते हो कि पुणे का जो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन है, तो पुणे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के साथ में जो ग्रीन बिलियन लिमिटेड एक कंपनी है, इसने एक एमओयू साइन किया कि 30 साल तक जो है हम पुणे के वेस्टेज को हाइड्रोजन में चेंज करेंगे। डन। तो इसका जो ऑब्जेक्टिव है वो यही है कि 350 टन ऑफ सॉलिड वेस्टेज, जो 350 टन ऑफ सॉलिड वेस्टेज है ना, उसको लगभग लगभग आप ऐसा मान के चलो कि 30 टन के आसपास हाइड्रोजन में उसको चेंज किया जाएगा इस प्लांट के द्वारा। इसमें कोई डाउट हो, कोई दिक्कत हो तो बताइए। आपको क्या याद रखना है कि वेस्टेज को हाइड्रोजन में चेंज करने को लेकर पुणे में इस तरह का पहला प्लांट लगाया गया है। आपको एक पॉइंट और भी याद रखना है कि इसके लिए कौन सी टेक्नोलॉजी का यूज किया जा रहा है। हुँ? काफी अच्छा क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में कि जो वेस्टेज को हाइड्रोजन में चेंज करने को लेकर जो प्लांट लगाया जा रहा है पुणे में, उसमें कौन सी टेक्नोलॉजी का यूज किया जा रहा है। तो उसमें कौन सी टेक्नोलॉजी का यूज किया जा रहा है? टेक्नोलॉजी का नाम है प्लाज्मा गैसिफिकेशन टेक्नोलॉजी। मतलब इसमें होता क्या है कि हाई टेम्परेचर पर वेस्टेज को जो है वो कन्वर्ट करना होता है। देखो 700 डिग्री सेंटीग्रेड, 700 डिग्री सेंटीग्रेड पर इसमें जो ऑर्गेनिक मटेरियल है ना उनको कन्वर्ट करना होता है हाइड्रोजन में, कार्बन मोनोऑक्साइड में और कार्बन डाइऑक्साइड में, और इस प्रक्रिया को कहते हैं प्लाज्मा गैसिफिकेशन। I hope आपकी समझ में आया होगा। अगर आप लोगों की समझ में आया है तो आगे बढ़ते हैं। हाँ, जल्दी से बताओ, इसमें कोई डाउट हो, कोई दिक्कत हो, जल्दी से बताइए, आप चैट बॉक्स में आंसर दे सकते हैं। चलो अब हम बढ़ते हैं अपने अगले टॉपिक की तरफ।
<clears throat> US bill on Arunachal Pradesh LAC। हम्म, देखो आपने एलओसी का नाम सुना होगा। हम्म, एलओसी को लेकर एक मूवी भी आई है, उसमें बहुत सारे हीरो हैं, आप लोगों ने देखी होगी। लेकिन जैसे भारत पाकिस्तान के बीच में एक लाइन है जिसको हम एलओसी कहते हैं, उसी तरीके से भारत और चाइना को अलग करती है एक लाइन जिसका नाम है एलएसी। एलएसी का पूरा नाम है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। क्या नाम है? Line of actual control, line of actual control, line of actual control. तो जो ये लाइन है ये भारत और चाइना के बीच में है। तो अभी हुआ क्या है कि इस लाइन को लेकर जो है ना यूएस का जो सीनेट है, यूएस के सीनेट ने एक बिल पास किया है कि चाइना जो है अपनी आर्मी के बल पर जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है ना उसको क्या कर रही है, मूव कर रही है, मतलब उसकी पोजीशन में चेंज कर रही है। तो ये मतलब यूएसए ने भी माना है। तो ये भारत के लिए काफ़ी अच्छी बात है कि यूएसए जैसी कंट्री भी इस बात को मान रही है कि चाइना जो है वो एलएसी में फेरबदल करना चाहती है। और भारत का जो इसमें रोल है ना वो सिर्फ डिफेंडिंग है। भारत अगर मतलब आप जितनी भी एक्टिविटी अभी हुई है भारत और चाइना के बॉर्डर पर, अगर आप इसमें भारत का रोल देखोगे तो वो सिर्फ डिफेंडिंग है। तो इसकी काफ़ी तारीफ की है यूएसए ने भी। उसने कहा है, देखो आप पढ़ो कि शीर्षक में उल्लेख किया गया है कि अरुणाचल प्रदेश भारत का अभिन्न अंग था और यह भी कहा है कि दक्षिण एशिया में चीन की हरकतें जो है वो उकसाने आन, उकसाने वाली है, मतलब चीन की जो हरकतें हैं वो प्रोवोकेटिव है। एक्चुअली जो अरुणाचल प्रदेश, अगर आपने मैप देखा हो तो अरुणाचल प्रदेश का जो ऊपरी रीजन है ना, तवांग वाला जो रीजन है, चाइना बोलता है कि ये जो अरुणाचल प्रदेश का ऊपरी रीजन है ये चाइना का पार्ट है, हम्म, भारत ने इस पर कब्जा किया हुआ है। तो इस बात को जो है यूएसए ने माना है कि नहीं, ऐसा नहीं है, अरुणाचल प्रदेश भारत का अभिन्न अंग है और जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है वो एक एक्चुअल लाइन है और चाइना को उसकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। लेकिन China line of actual control की पोजीशन में चेंज करना चाहता है, इस बात को यूएसए ने भी माना है। अच्छा, यहां से हमें एक चीज और पता भी लगती है, <coughs> जैसे आपने लिखा ना यूएस सीनेट, तो यूएस सीनेट क्या है? जैसे इंडिया की जो पार्लियामेंट है ना <clears throat> उसमें दो हाउसेज हैं, एक है लोकसभा और एक राज्यसभा। मैं यहां पर लिख देता हूं कि इंडिया की जो पार्लियामेंट है ना <clears throat> उसमें दो हाउसेज हैं, एक लोकसभा है और एक राज्यसभा है। उसी तरीके से यूएसए में पार्लियामेंट को कांग्रेस कहा जाता है, मतलब आप ऐसा मान सकते हो कि यूएसए की पार्लियामेंट का जो नाम है ना वो कांग्रेस है, ठीक है। तो वहां पर एक तो होता है house of representative, house of representative मतलब जो लोकसभा के पैरेलल होता है, और वहां पर जो राज्यसभा के पैरेलल होता है उसको बोलते हैं सीनेट।
मतलब आप ऐसा मान सकते हो कि भारत में जो लोकसभा है तो लोकसभा के पैरेलल जो वहां पर हाउसेज है उसको हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव बोलते हैं, और जो वहां की राज्यसभा है उसको सीनेट बोलते हैं। तो वहां के सीनेट ने एलएसी पर जो है अरुणाचल प्रदेश को लेकर एक बिल पास किया है, ठीक है। तो इसमें कोई डाउट हो, कोई दिक्कत हो तो आप लोग बता सकते हो, कोई भी इशू हो तो आप चैट बॉक्स में पूछ सकते हो। राजपूत गोवर्धन सिंह बोल रहे हैं कि सॉरी फॉर लेट ज्वाइन। कोई बात नहीं राजपूत गोवर्धन सिंह, कोई बात नहीं, लेकिन कोशिश किया करो टाइम पर आने की। Very good morning, very good morning Tiger Chaurasia, very good morning Vishal Ahir, very good morning. आज तो आप लोगों ने दिल जीत लिया है, सारे के सारे आ गए हैं। आज तीन चार दिन बाद आप लोग आए हो क्लास में हैं। चलो अब हम बढ़ते हैं अपने अगले टॉपिक की तरफ। अच्छा एक बात बताओ, अभी तक हमने जितने भी टॉपिक डिस्कशन डिस्कस किए हैं उसमें तो कोई डाउट नहीं आया ना? सबसे पहले स्पेन ने मेंस्ट्रुअल पेड लीव जो है तीन दिन की, उसको लेकर एक एक्ट पास किया है अपनी पार्लियामेंट में। उसके बाद में हमने पढ़ा कि अभी चाइना, मतलब चाइना का जो टेक है अरुणाचल प्रदेश को लेकर, उस पर भी जो है यूएसए ने एक बिल पास किया है। और पुणे में वेस्टेज को हाइड्रोजन में चेंज करने को लेकर इस तरह का पहला प्लांट इस्टेब्लिश किया जा रहा है। तो जो भी हमने अभी तक टॉपिक पढ़े हैं उसमें तो आपको कोई डाउट नहीं आया ना? हम्म बोलो, आप बता सकते हो चैट बॉक्स में, फिर आगे बढ़ते हैं। <clears throat> चलो ठीक है, मैं मान के चल रहा हूं कि आप लोग काफी इंटेलिजेंट है और आप लोगों की समझ में आ गया है, लेकिन फिर भी अगर कोई भी पॉइंट ऐसा हो जो आपके समझ में नहीं आया है तो आप चैट बॉक्स में पूछ सकते हैं। चलो अगला जो टॉपिक है ना, ये आपने सुना भी होगा कि प्रधानमंत्री ने वर्चुअली इनॉग्रेट किया है, मतलब ऑनलाइन तरीके से उन्होंने इनॉग्रेशन किया है जल जन अभियान का। किसका इनॉग्रेशन किया है? जल जन अभियान राजस्थान में। एक्चुअली अगर हम इंडिया की पॉपुलेशन को देखें और इंडिया की पॉपुलेशन के हिसाब से जो यहाँ पर फ्रेश वाटर के रिसोर्सेज हैं अगर हम उसको देखें तो डिफरेंस काफ़ी ज़्यादा है। हम्म तो आने वाले टाइम पर जो फ्रेश वाटर है ना, उसकी जो आप ऐसा मान सकते हो कि उसकी जो उपयोगिता है वो भारत के लिए काफ़ी ज़्यादा है और इसके लिए गवर्नमेंट काफ़ी लंबे समय से प्रयास कर भी रही है, है? जैसे हर घर नल से जल, पानी बचाओ अभियान, उस तरीके से ये एक अभियान है जिसका नाम है जल जन अभियान। मतलब इसमें क्या है, इसमें हमारे जो प्रधानमंत्री है वो यही कहते हैं कि भाई देखो पानी का ना हमें सस्टेनेबल तरीके से यूज करना है, मतलब हमें आने वाली पीढ़ियों के लिए भी पानी बचा कर रखना है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप लोग ही उसका यूज़ कर लो, क्योंकि फ्रेश वाटर जो है ना उसके जो सोर्सेज हैं फ्रेश वाटर के वो लिमिटेड हैं। तो इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। और इसी चीज़ को प्रायोरिटी में रखते हुए जो है प्रधानमंत्री ने जल जन अभियान जो है ये एक प्रोग्राम इनोग्रेट किया राजस्थान के आबू रोड पर। कहाँ पर? राजस्थान के आबू रोड पर। आबू रोड कहाँ पर है? सिरोही डिस्ट्रिक्ट में है राजस्थान के। तो डेफिनेटली आपको इस बात का पता होना चाहिए कि राजस्थान के सिरोही डिस्ट्रिक्ट में आबू रोड पर प्रधानमंत्री ने जल जन अभियान का इनोग्रेशन किया है। अगर आप नेक्स्ट पॉइंट पढ़ोगे ना तो देखो इसमें भी यही है कि PM Modi noted that the twenty first century world is realising the seriousness of limited water resources, कि लिमिटेड वाटर रिसोर्सेज की जो सीरियसनेस है ना वो हमें समझनी पड़ेगी इस आने वाले टाइम पीरियड में। ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको पता होना चाहिए। अभी आपको सिर्फ इतना पता होना चाहिए कि जो जल जन अभियान है इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, तो इसका ऑब्जेक्टिव है पानी को कंजर्व करना। दूसरा पॉइंट, इसका इनॉग्रेशन किसने किया? हमारे प्रधानमंत्री ने किया। कहां पर किया? राजस्थान के सिरोही डिस्ट्रिक्ट के आबू रोड में किया। और एक पॉइंट और जो आपको इसमें पता होना चाहिए वो ये है कि आपने एक संगठन का नाम सुना होगा जिसका नाम है ब्रह्म कुमारी। हम्म, डेफिनेटली आपने ब्रह्म कुमारी का नाम सुना होगा। तो ब्रह्म कुमारी ने इसमें पार्टिसिपेशन किया है, या आप ऐसा मान सकते हो कि ब्रह्म कुमारी की हेल्प से जो है वो जल जन अभियान का इनॉग्रेशन किया है हमारे प्रधानमंत्री ने। देखो आपको एक पॉइंट हमेशा याद रखना पड़ेगा, कई बार हम लोग क्या करते हैं ना कि कोई भी स्कीम गवर्नमेंट बनाती है वो सही से इंप्लीमेंट नहीं हो, होती है तो हम इसमें गवर्नमेंट की गलतियां निकाल देते हैं, हुँ? कि गवर्नमेंट ने ऐसा किया है, गवर्नमेंट ने वैसा किया है वगैरह वगैरह। लेकिन आपको एक बात जरूर याद रखनी पड़ेगी कि गवर्नमेंट जो भी स्कीम बनाती है वो तब तक सफल नहीं होगी जब तक उसमें पब्लिक पार्टिसिपेशन नहीं होगा, जब तक उसमें जन भागीदारिता नहीं होगी। तो जन भागीदारिता का जो इम्पोर्टेंस है वो हर स्कीम में होता है, और इस, इस इसमें भी मतलब जल जन अभियान में भी जो हमारे प्रधानमंत्री हैं उन्होंने पब्लिक पार्टिसिपेशन की इम्पोर्टेंस को समझा है और लोगों से आग्रह किया है कि आप लोगों की हेल्प से ही ऐसा हो सकता है, क्योंकि पानी आप लोगों को ही बचाना है। ठीक है, सरकार आपको गाइड कर सकती है लेकिन करना आपको ही है। तो डेफिनेटली आपकी समझ में ये वाला पॉइंट आया होगा। चलो अब हम बढ़ते हैं अपने अगले टॉपिक की तरफ। हम्म, अगला टॉपिक आपके सामने है और मैं लगातार बोलता बोलता थक गया हूँ, तो थोड़ा सा पानी पी लेता हूँ जब तक आप एक बार रिवाइज करो कि कोई भी ऐसा पॉइंट जो आपके समझ में ना आया हो तो आप पूछिए।
देखो अगला पॉइंट भी काफी इंपॉर्टेंट है। हम्म, आप पढ़ोगे कि जो नील मोहन है ना, ये एक अमेरिकन इंडियन है। मतलब नील मोहन आपको नाम से पता लग रहा है कि ये एक अमेरिकन इंडियन है और इनको यूट्यूब का सीईओ बनाया गया है। देखो वैसे ये एक सिंपल सा पॉइंट है कि यूट्यूब का जो सीईओ है वो नील मोहन नाम के व्यक्ति को बनाया गया है। लेकिन एग्जाम में कुछ वन लाइनर क्वेश्चन आते हैं, हम्म, आपसे पूछ सकता है कि हाल ही में यूट्यूब का सीईओ किसको बनाया गया है। हम्म, और अगर किसी अमेरिकन इंडियन को बनाया गया हो, मतलब अगर किसी ऐसे पर्सन को बनाया गया हो कि जो इंडियन ओरिजिन से हो, तो एग्जाम में क्वेश्चन आने की जो पॉसिबिलिटी है ना वो और ज़्यादा बढ़ जाती है। और ये बात तो है भी ना कि जितनी भी आपको इस तरह की कंपनीज मिलेगी ना, उनके जो सीईओ है वो आपको अधिकतर इंडियन मिलेंगे। तो भारतीयों का जलवा है भारत के बाहर भी। हम्म, जैसे सुंदर पिचाई को देख सकते हो, सत्य नडेला का देख सकते हो। उसी कड़ी में जो नील मोहन है उनको यूट्यूब का सीईओ बनाया गया है। तो आपको याद रखना है कि हाल ही में यूट्यूब का जो सीईओ है वो किसको बनाया गया है, नील मोहन को बनाया गया है। थोड़ा सा यूट्यूब के बारे में हम जान लेते हैं कि अगर हम यूट्यूब के फाउंडर्स की बात करें तो Jawed Karim, Chad Hurley, Steve Chen. YouTube जो है ना वो 2005 में फाउंड हुई है। हम्म, 14 फरवरी 2005 में यूट्यूब जो है वो फाउंड हुई है। कहां पर? कैलिफोर्निया यूएसए में। डन। यूट्यूब का जो हेडक्वार्टर है वो सैन ब्रूनो कैलिफोर्निया ही में ही इसका हेडक्वार्टर है। और यूट्यूब का जो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है उसका नाम है गूगल। गूगल का नाम आपने सुना ही होगा, वो यूट्यूब का पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है यूट्यूब से रिलेटेड जो आपको पता ही होने चाहिए। चलो अब हम पढ़ते हैं अपने अगले टॉपिक की तरफ। हम्म, ये आज का लास्ट टॉपिक है, फिर इसके बाद में हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। और ये, ये भी काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जैसे अगर मैं आपसे पूछा, पूछना चाहूँ कि अगर हम इंडियन फुटबॉल टीम की बात करें तो हम देखते हैं कि इंटरनेशनल लेवल पर जो इंडियन फुटबॉल टीम है ना, उसका जो प्रदर्शन है वो काफ़ी सराहनीय नहीं है। मतलब इंटरनेशनल लेवल पर भारत की फुटबॉल टीम का जो वर्चस्व है वो लगभग ना के बराबर है। हम फीफा वर्ल्ड कप में क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं, हम ओलंपिक में क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं। खेलने की बात तो अलग है, लेकिन एक दौर वो भी रहा है जिसमें इंडिया की फुटबॉल टीम ने काफ़ी बेहतर प्रदर्शन किया है। जैसे आपने एक कोच का नाम सुना होगा जिनका नाम था अब्दुल रहीम, वो इंडिया के कोच हुए हैं 1950 के दशक में, और उस टाइम पीरियड में इंडिया की फुटबॉल टीम ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। तो उसी टाइम पीरियड के एक सदस्य थे, मतलब एक फुटबॉलर थे जिनका नाम है तुलसीदास बलराम।
क्या नाम है? तुलसीदास बलराम। तो हाल ही में इनकी डेथ हो गई है 86 ईयर की एज में। तो एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन बन सकता है कि हाल ही में तुलसीराम बलराम नाम के व्यक्ति की डेथ हुई है, वो कौन से स्पोर्ट से रिलेटेड थे? तो आपका आंसर क्या होगा कि वो फुटबॉल से रिलेटेड थे। Tulsidas Balram one of the country's finest footballer and a member of the golden era. मतलब 1951 से 1962 का जो टाइम पीरियड है ना, वो इंडियन फुटबॉल टीम का गोल्डन एरा माना जाता है। हम्म, इनकी 86 इनकी एज थी और जो है वो 1956 का जो ओलंपिक हुआ और 1960 का जो ओलंपिक हुआ, इसमें इन्होंने पार्टिसिपेट किया और भारत की टीम ने ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया। आज तो हम क्वालिफाई भी नहीं कर पाते हैं इंडिया की फुटबॉल टीम के लिए, तो <clears throat> ओलंपिक के लिए, लेकिन 1956 में और 1960 में दो बार इंडिया ने ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया है और ये दोनों ही बार टीम के मेंबर हैं, मतलब टीम के एक महत्वपूर्ण खिलाड़ी रहे हैं तुलसीराम बलराम। और उसी टाइम पीरियड ने भारत ने एशिया कप को भी जीता था। देखो जो एशियन गेम्स में भारत ने उस टाइम पीरियड में जो है वो गोल्ड मेडल जीता था साउथ कोरिया को हराकर। मतलब ये भी एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है कि एशियन गेम्स में हमने गोल्ड मेडल जीता, वो भी फुटबॉल टीम में। उसके बाद में फिर ऐसा आज तक नहीं हुआ है। तो आपको याद रखना है कि जो तुलसीदास बलराम है वो हमारी फुटबॉल टीम के एक महत्वपूर्ण प्लेयर थे और उनकी हाल ही में जो है वो डेथ हो गई है। एक पॉइंट आपको और याद रख लेना कि इस टाइम पीरियड में भारत ने ओलंपिक के लिए दो बार क्वालिफाई किया, एशियन गेम में गोल्ड मेडल जीता और इस टाइम पीरियड में भारत की फुटबॉल टीम के जो कोच थे उनका नाम था अब्दुल रहीम। देखो जी लिखा भी हुआ है सैयद अब्दुल रहीम। तो डेफिनेटली आपकी समझ में ये वाला पॉइंट आया होगा। आगे बढ़े, हम्म चलो बढ़ जाते हैं। हम्म तो आज की क्लास का जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो आपके सामने है और मुझे ऐसा लगता है कि इस क्वेश्चन का आंसर आपको पता ही होगा क्योंकि काफी आसान क्वेश्चन है। आपको बताना है कि जो भरतपुर बर्ड सेंचुरी है, भरतपुर बर्ड सेंचुरी है वो कौन से स्टेट में है। तो भरतपुर का नाम आपने सबने सुना ही होगा। भरतपुर कहाँ पर है? जहां पर भरतपुर है वहीं पर भरतपुर बर्ड सेंचुरी है। तो आप बताइए मुझे कि जो भरतपुर बर्ड सेंचुरी है वो कहाँ पर है? राजस्थान में है, गुजरात में है, मध्य प्रदेश में है या बिहार में है? जल्दी से बताइए पहले क्वेश्चन का आंसर। मैं आप लोगों के क्वेश्चन का वेट कर रहा हूं और 30 सेकंड का टाइम आपके पास में है, जल्दी से बताओ। राजपूत गोवर्धन सिंह बोल रहे हैं कि माउंट आबू में ब्रह्म कुमारी का हेडक्वार्टर है। वेरी गुड राजपूत गोवर्धन सिंह, बिल्कुल सही बात है। Good morning S S gaming Rajput, good morning Ajay. हाँ, आप लोगों के आंसर आने स्टार्ट हो गए हैं और पूजा मीना ने आंसर दिया है राजस्थान, वेरी गुड। रिया तिवारी ने भी राजस्थान, दुर्गेश रावत ने भी राजस्थान, अरुण आर्या ने भी राजस्थान। तो अधिकतर बच्चों ने राजस्थान आंसर दिया है और ये बहुत अच्छी बात है कि ये बेसिक सा है, है? अगर आपको यही नहीं पता होगा तो फिर पता क्या है। तो डेफिनेटली आपको इसके बारे में पता ही होना चाहिए कि जो भरत एग्जाम में ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे जो आपने क्वेश्चन पहले कभी नहीं पढ़े होंगे, लेकिन क्वेश्चन पढ़ने के बाद में आपको आइडिया लगाना होता है कि हाँ इसका आंसर ये हो सकता है। जरूरी थोड़ा ही है कि आपको ये पता ही हो कि भरतपुर में बर्ड सेंचुरी है, ये जरूरी थोड़ा है कि आपको ये पता ही हो कि भरतपुर में बर्ड सेंचुरी है, लेकिन आपको नाम से पता लग जाना चाहिए कि हाँ भरतपुर कहाँ पर है, राजस्थान में है, तो भरतपुर बर्ड सेंचुरी भी डेफिनेटली कहाँ पर होगी, राजस्थान में होगी। तो इसका आंसर क्या हुआ, राजस्थान। बहुत अच्छा, सभी लोगों ने बहुत अच्छा आंसर दिया है। चलो क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके सामने है और इसके बारे में हमने लास्ट क्लास में डिस्कस किया भी था, तो आपको इसका आंसर बताना ही पड़ेगा कि जो ब्रिगेडियर बी डी मिश्रा है उन्हें अभी लेफ्टिनेंट गवर्नर बनाया गया है कौन से स्टेट का, केरला का, वेस्ट बंगाल का, हिमाचल प्रदेश का, लद्दाख का। जल्दी से बताइए कि ब्रिगेडियर बी डी मिश्रा को कौन से स्टेट का जो है वो लेफ्टिनेंट गवर्नर बनाया गया है। ये बात आपको पता भी है कि अगर हम गवर्नर की बात करें तो गवर्नर स्टेट के होते हैं और जो यूनियन टेरिटरी होती हैं उनके लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं। तो आपको इसका आइडिया, आइडिया क्या, मैंने आपको एक हिंट दे ही दिया है, तो आप इसका आंसर जल्दी से बताओ। क्वेश्चन नंबर सेकंड का आंसर, मैं आपके आंसर का वेट कर रहा हूं। क्या बात है, आप लोगों ने आंसर देना स्टार्ट कर भी दिया, वेरी गुड। राजपूत गोवर्धन सिंह ने कहा है लद्दाख, दुर्गेश रावत ने कहा है लद्दाख, अरुण आर्या ने कहा है Ladakh. Very good morning, very good Saumya Gaur. तो इसका आंसर क्या है, इसका आंसर है लद्दाख। मतलब आज तो आप लोगों ने दिल खुश कर दिया मेरा। हम्म चलो question number third, question number third का आंसर बताओ। <laughs> ये जो न्यूज है वैसे जनवरी की है, लेकिन इसको मैंने करंट में इसलिए रखा है क्योंकि उस टाइम पीरियड में ना current affairs की क्लास में थोड़ा गैप हो गया था, तो मैं इस चीज का बड़ा ध्यान रख रहा हूँ कि उस टाइम पीरियड में जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज है उसके जो क्वेश्चंस हैं वो मैं आप लोगों को बीच बीच में कराता रहूँ। तो इसी कड़ी में मैंने एक क्वेश्चन इसमें लिखा है, आपको बताना है कि अभी under 19 women T twenty world cup हुआ जनवरी 2023 में, under 19 women T twenty world cup हुआ और उस वर्ल्ड कप को जो है भारत ने जीता है। मतलब भारत ने under 19 women T twenty world cup को जीता है, ठीक है। तो ये बड़ी अच्छी बात है। लेकिन फाइनल में इंडिया की जो वुमेन अंडर 19 क्रिकेट टीम है, ठीक है, उसने किसको हराया? न्यूजीलैंड को हराया, ऑस्ट्रेलिया को हराया, इंग्लैंड को हराया, वेस्ट इंडीज को हराया। जल्दी से आंसर दो चैट बॉक्स में, 30 सेकंड का आपके पास में टाइम है। आज तो आप लोगों ने बिल्कुल हद कर दिया है, मैं बोल के खत्म नहीं होता हूं और आप लोग जो है आंसर पहले ही कर देते हो। क्या बात है, मतलब ऐसे तो ऐसे तो भूख लगनी बंद हो जाएगी मुझे। हम्म तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है England. Very good, very good Saumya Gaur, very good Rajput Govardhan Singh. इसका आंसर क्या है? इंग्लैंड। चलो इससे रिलेटेड एक छोटे से क्वेश्चन का आंसर और दो तो फिर मैं आपको मान जाऊं कि हाँ आप लोगों को वाकई पता है। आप लोग मुझे ये बताओ कि जो under 19 women T twenty world cup है जो आपके सामने है, इसको होस्ट कौन सी कंट्री ने किया था? इसकी जो होस्ट कंट्री है वो कौन सी थी? देखते हैं कौन बताता है। हाँ जल्दी से बताइए, देखते हैं कौन बताता है।
इसकी जो होस्ट कंट्री है वो कौन सी थी? सौम्या गौर ने सबसे पहले आंसर दिया है और इसका आंसर क्या है? South Africa. Very good. तो अभी जो under 19 T twenty women world cup हुआ है जनवरी में, उसकी जो होस्ट कंट्री है वो साउथ अफ्रीका, मतलब साउथ अफ्रीका में ये टूर्नामेंट हुआ है। और आपको एक पॉइंट और याद रखना है कि जो ये under 19 women T twenty world cup है ना, ये इस तरह का पहला टूर्नामेंट है। हम्म, मतलब पहली बार under 19 women T twenty world cup हुआ है और वो इंडिया ने जीता है। और कहां पर हुआ है? साउथ अफ्रीका में हुआ है। तो आप लिख सकते हो कि इसकी जो होस्ट कंट्री है वो कौन सी थी? South Africa. ठीक है, चलो अब हम बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर, अभी जो एशियन वाटर बर्ड सेंसस हुआ है, मतलब एशिया का एक वाटर बर्ड सेंसस हुआ है, कि आप जानते ही हो कि इसमें क्या हुआ होगा कि जो वाटर बर्ड है, हम्म, ऐसी बर्ड जो वाटर से रिलेटेड है, वाटर में भी रहती हैं और इस स्थल पर भी रहती है, तो उसका एक सेंसस हुआ है और उस सेंसस के अकॉर्डिंग 52 एवियन स्पीसीज जो है वो ऑब्जर्व की गई है। इनमें से कौन से स्टेट में? गुजरात में, जम्मू एंड कश्मीर में, महाराष्ट्र में, लद्दाख में। जल्दी से आंसर दो, 30 सेकंड का टाइम है आपके पास। अभी तक आप लोगों के क्वेश्चन आने स्टार्ट नहीं हुए हैं, 10 सेकंड का टाइम है आपके पास, जल्दी से बताओ। हम्म, अभी तक आप लोगों का आंसर नहीं आया, चलो कोई नहीं, मैं ही बता देता हूँ। लद्दाख, लद्दाख में जो है ना, इस सेंसस में सबसे ज्यादा जो एवियन स्पीसीज, देखो एवियन स्पीसीज का मतलब ही होता है कि जो उड़ने वाली स्पीसीज है, मतलब पक्षियों की जो स्पीसीज है वो 52 स्पीसीज देखी गई है। कहां पर? लद्दाख में, इस सेंसस में। तो आपको याद रखना है। चलो अब हम बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ, क्वेश्चन नंबर 5। और क्वेश्चन नंबर 5 में आपको बताना है, देखो ये भी काफी अच्छा क्वेश्चन है, आपको बताना है कि जो फॉर्चून मैगजीन है, हम्म, जो फॉर्चून मैगजीन है जो फरवरी 2023 में जो रिलीज हुई है फॉर्चून मैगजीन, इसमें हमें बताना है कि वर्ल्ड की मोस्ट एडमायर कंपनी कौन सी है, इंडियन कंपनी। ये भी याद रखना है, ऐसा नहीं है कि वर्ल्ड की सबसे जो एडमायर कंपनी है इस मैगजीन के अकॉर्डिंग, नहीं, इस मैगजीन के अकॉर्डिंग इंडिया की जो सबसे एडमायर कंपनीज है वो कौन सी है। तो Infosys limited, Wipro limited, Tata consultancy service, HCL technological limited.
जल्दी से बताओ। अरे आप खुद ही नाम देखोगे ना तो आपको आइडिया लग जाएगा कि भारत की कौन सी कंपनी हो सकती है जो सबसे एडमायर कंपनी हो सकती है, कौन सी कंपनी अपने एम्प्लॉय का बहुत ध्यान रखती है, आउटपुट का बहुत ध्यान रखती है। तो आपको बताना है कि कौन सी कंपनी है। Infosys, Wipro, Tata consultancy service, HCL technological limited. क्या बात है। राजपूत गोवर्धन सिंह ने बताया है सी, अरुण आर्या ने कहा है टाटा, लर्न समथिंग ने बताया है टीसीएस, रिया तिवारी ने भी सी, सौम्या गौड़ ने भी टीसीएस। बहुत सारे बच्चों ने सही आंसर दिया है, तो इसका आंसर क्या है? टाटा कंसल्टेंसी सर्विस है। और ऐसा है भी है ना, आप देखते हो ना रतन, रतन टाटा जी को, मतलब कितना इस एज में भी जो है उनका जो ऑब्जेक्टिव है वो कितना क्लियर है, हुँ? कि भारत को जो है वो एक हैप्पी कंट्री बनाना है। उन्होंने बिल्कुल क्लियर किया है एक <coughs> इंटरव्यू के दौरान। <coughs> सॉरी। तो जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, क्वेश्चन नंबर सिक्स को आप पढ़िए और मुझे बताइए कि अभी <clears throat> एक्चुअली अभी हुआ क्या है ना, फरवरी 2023 में ही Union Minister of Youth Affairs and Sport Anurag Singh and Lieutenant Governor of Jammu and Kashmir Manoj Sinha, उन्होंने एक मैस्कट लॉन्च किया है। किसके लिए? खेलो इंडिया विंटर गेम्स के लिए। देखो सिंपल सा मैं आपको इस क्वेश्चन को जो है थोड़ा सा इसकी जो लैंग्वेज है उसको मैं आसान कर देता हूँ कि अभी हाल ही में खेलो इंडिया विंटर गेम्स हुए हैं। कौन से हुए हैं? खेलो इंडिया विंटर गेम्स। आपको कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करना है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स अलग है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स अलग हैं और खेलो इंडिया विंटर गेम्स अलग हैं। तो यहाँ पर बात हो रही है खेलो इंडिया विंटर गेम्स की। डेफिनेटली इसको लॉन्च कौन करता है या इसको ऑर्गेनाइज कौन करता है? तो Ministry of Youth Affairs and Sports. तो हमें बताना है कि अभी हाल ही में मतलब फरवरी में जो खेलो इंडिया विंटर गेम्स हुए हैं ये कहाँ पर हुए हैं? ये गुलमर्ग में हुए हैं। कहाँ पर हुए हैं? गुलमर्ग। गुलमर्ग कहाँ पर है? ये एक हिल स्टेशन है जम्मू एंड कश्मीर का, घूमने लायक जगह है, आपको घूमना चाहिए, लेकिन पहले एग्जाम क्लियर करना है। तो जम्मू एंड कश्मीर में जो गुलमर्ग है ना, वहां पर खेलो इंडिया यूथ गेम्स का कौन सा एडिशन हुआ है, मतलब अभी तक खेलो इंडिया यूथ गेम्स के कितने एडिशन हो चुके हैं, तो आपको बताना है। तो डेफिनेटली थर्ड, फर्स्ट, फोर्थ या सिक्स। जल्दी से बताओ कौन सा आंसर होगा। मैं आप लोगों के आंसर का वेट कर रहा हूं। हाँ, दस सेकंड का टाइम है आप लोगों के पास, जल्दी से बताओ। हम्म, अभी तक आप लोगों का आंसर नहीं आया है। इतना टफ क्वेश्चन है क्या, लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैं आपको इसके बारे में डिटेल से बताऊंगा काफी, अभी हम इसके बारे में काफी डिटेल से डिस्कस करेंगे। चलो कोई नहीं, मैं ही बता देता हूं इसका आंसर क्या है, थर्ड है। देखो <clears throat> अगर हम खेलो इंडिया विंटर गेम्स की बात करें ना, तो जो खेलो इंडिया विंटर गेम्स 2023 है ये कहाँ पर हुआ है? ये जम्मू एंड कश्मीर के गुलमर्ग में हुआ है। इसका ये हमें पता है, अभी हमने इस पॉइंट के बारे में डिस्कस किया। लेकिन ये खेलो इंडिया विंटर गेम्स का थर्ड एडिशन था। कौन सा एडिशन था? थर्ड एडिशन था। तो हमें डेफिनेटली ये पता होना चाहिए कि पहला 2020 में हो रहा है। पहला कहां पर हो रहा है, मतलब ये इसका थर्ड एडिशन था। और जो 2021 एडिशन है ना वो लेह में हुआ है। आप जानते हो ना लद्दाख में है लेह। और जो 2020 एडिशन है वो गुलमर्ग में हुआ था। तो 2020, 2021, 2022 वो हो नहीं पाया किसी वजह से। तो अभी जो 2023 वाला एडिशन है वो कहाँ पर हुआ है? वो दोबारा से फिर गुलमर्ग में हुआ है। तो आपको याद रखना है कि पहला गुलमर्ग में हुआ, दूसरा लेह में हुआ, और जो तीसरा है वो भी गुलमर्ग में ही हुआ है। तो आपको ये वाला पॉइंट याद रखना है कि ये थर्ड एडिशन है। और ये जो अभी खेलो इंडिया विंटर गेम्स हुआ है ना गुलमर्ग में, उसमें जो सबसे मेडल, सबसे ज्यादा मेडल जीते हैं वो जम्मू एंड कश्मीर ने जीते हैं। किसने जीते हैं? जम्मू एंड कश्मीर ने इसमें टॉप किया है, हम्म, 26 गोल्ड मेडल जीते हैं। हम्म, तो ये काफी अच्छी बात है जम्मू कश्मीर के लिए ही नहीं पूरे भारत के लिए अच्छी बात है कि जम्मू कश्मीर जो है वो इंडियन एक्टिविटी में शामिल हो रहा है। पहले तो शामिल होता ही नहीं था। हम्म, जम्मू कश्मीर ऐसा मानकर चलता था कि हम तो भारत का हिस्सा ही नहीं है। लेकिन जब हम इस तरह के मोमेंट देखते हैं ना तो मतलब मुझे तो बड़ी खुशी होती है कि भारत का हर एक पार्ट जो है, मतलब इंडियन टेरिटरी का हर एक पार्ट जो है वो ये फील कर रहा है कि हाँ हम भारत का अभिन्न अंग है और हमें इंडिया के लिए काम करना है। तो डेफिनेटली जम्मू एंड कश्मीर ने इस मेडल टैली में टॉप किया है। 26 गोल्ड मेडल जीते हैं, 25 सिल्वर मेडल जीते हैं, 25 ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। सेकंड नंबर पर महाराष्ट्र है और थर्ड नंबर पर जो है वो हिमाचल प्रदेश है। तो आपको याद रखना है कि जो खेलो इंडिया विंटर गेम्स है, ऐसा भी क्वेश्चन बन सकता है ना कि कौन से स्टेट ने सबसे ज्यादा मेडल जीते, तो कौन से स्टेट ने जीते हैं? जम्मू कश्मीर ने जीते हैं। तो I hope आपकी समझ में आया होगा। चलो अब हम बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ, क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर सेवन पढ़िए और आंसर दीजिए, देखते हैं कौन सबसे पहले आंसर देता है क्वेश्चन नंबर सेवन का। हम्म, आपको बताना है कि जो यस bank है, यस bank में जो largest public share holder bank है वो कौन सा है? Bank of Maharashtra, Punjab National Bank, Bank of India, State Bank of India. मतलब यस bank में जो सबसे ज्यादा शेयर होल्डिंग है वो इनमें से कौन से bank की है? जल्दी से बताओ, जल्दी से आंसर दो क्वेश्चन नंबर सेवन का। यस bank में सबसे ज्यादा जो शेयर होल्डिंग है वो कौन से bank की है?
बोलो। हम्म, अभी तक आप लोगों को आंसर नहीं आया, मैं ही बता देता हूँ। State bank of India, State Bank of India की जो शेयर होल्डिंग है वो येस bank में सबसे ज़्यादा है। चलो अब हम बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ, क्वेश्चन नंबर एट। और क्वेश्चन नंबर एट कहता है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने रिसेंटली सेंट्रल गवर्नमेंट ने recently raised the minimum download speed of broadband connectivity. मतलब अभी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है ना, उसने जो ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी है उसकी जो मिनिमम स्पीड है ना उसको निर्धारित किया है कि कम से कम इतनी मिनिमम स्पीड होनी चाहिए। तो आप लोगों को बताना है कि वो क्या है, two M B P S, three M B P S, five M B P S, six M B P S. जल्दी से आंसर दो। अभी हाल ही में फरवरी में सेंट्रल गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि जो ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी की जो मिनिमम डाउनलोड स्पीड है वो कितनी होनी चाहिए। तो आप बताओ कितनी होनी चाहिए। देवांशी गोल ने आंसर दिया है two M B P S. Very good Devanshi Gol. तो इसका आंसर क्या है, टू एम बी पी एस है। देवांशी गोल आज शायद फर्स्ट टाइम क्लास में आई है, लेकिन आंसर बिल्कुल सही दिया है, बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है। तो इसका आंसर क्या है, इसका आंसर है टू एम बी पी एस। रोज क्लास में आना है देवांशी गोल। दुर्गेश रावत ने बताया है फाइव एम बी पी एस, नहीं फाइव एम बी पी एस नहीं है, टू एम बी पी एस है। चलो अब हम बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ, question number nine. Question number nine में आपको बताना है कि जो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली है ना, उसके करंट प्रेसिडेंट कौन है। जो संयुक्त राष्ट्रीय महासभा है उसके करंट प्रेसिडेंट कौन है, ये तो आपको बताना ही पड़ेगा, क्योंकि ये तो हमें वैसे भी पता होता है कि जो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली है उसके प्रेसिडेंट कौन है। तो आप जल्दी से बताओ आंसर। ऑप्शन आपके सामने है Guy Bernard Ryder, Antonio Guterres, Paul Henri Spaak और शाबा कोरेसी, साबा कोरोसी। तो जल्दी से आंसर दो क्या है, दस सेकंड का टाइम है आप लोगों के पास। हाँ जल्दी से आंसर देने स्टार्ट करो। अभी तक आप लोगों को आंसर नहीं आया है। राजपूत गोवर्धन सिंह ने आंसर दिया है ए, गाय बर्नार्ड राइडर। चलो देखते हैं बाकी लोगों का भी आंसर आने दो, देखते हैं कि इसका क्या आंसर होगा। लेकिन आज जो आप लोगों की परफॉर्मेंस है ना वो वाकई काबिल तारीफ है, है? बहुत अच्छी परफॉर्मेंस है आज आप लोगों की, और आज आप लोगों ने जो है वो बहुत सारे क्वेश्चन के सही आंसर दिए हैं, तो काफी अच्छा लगता है जब आप लोग जो है वो बेहतर परफॉर्म करते हो। हम्म, इसका आंसर है सीसाबा कोरोसी। सीसाबा कोरोसी जो है वो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के प्रेजेंट में प्रेसिडेंट है, आपको याद रखना है। और ये कौन सी कंट्री के हैं, ये हंगरी के हैं। कौन सी कंट्री के हैं ये? हंगरी जो कंट्री है ना, ये उस कंट्री के हैं।
चलो question number ten, question number ten ये तो आपको पता ही होगा, <laughs> ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप इस क्वेश्चन का आंसर ना जानते हो। हम्म? कौन नहीं जानता परवेज मुशर्रफ को, कौन नहीं जानता कारगिल की लड़ाई को। हम्म? तो आपको बताना है कि अभी हाल ही में जो परवेज मुशर्रफ का हम्म, डेथ हो गई है, तो आपको बताना है कि ये कौन सी कंट्री से रिलेट करते हैं, अफगानिस्तान से, इराक से, कजाकिस्तान से, पाकिस्तान से। हम्म? <laughs> मैंने आपको एक इतना बड़ा हिंट दे दिया है कि कारगिल की लड़ाई में इनका अहम योगदान था। हम्म? तो आपको बताना, तो कारगिल का नाम लेते आप समझ ही गए हैं कौन सी कंट्री से हैं ये, पाकिस्तान से। हम्म? पहले ये आर्मी चीफ रहे हैं पाकिस्तान के, फिर वहां पर तख्ता पलट हो गया, आर्मी ने कब्जा कर लिया वहां की गवर्नमेंट पर, तो फिर ये वहां के प्रेसिडेंट भी रहे हैं लंबे टाइम तक। तो इसका आंसर क्या है? हाँ, राजपूत वर्धन सिंह ने सही आंसर दिया है डी। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है डी। तो डेफिनेटली आज का जो सेशन है वो आप लोगों को पसंद आया होगा, मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा है क्योंकि आप लोगों ने आज बहुत अच्छा परफॉर्म किया है। ठीक है, लेकिन चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, और अगर अभी तक आप लोगों ने examshala का जो ऐप है वो डाउनलोड नहीं किया है तो आप examshala का ऐप डाउनलोड करिए, examshala का चैनल सब्सक्राइब करिए और सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए। कल फिर मिलते हैं इसी टाइम आठ बजे, आप सभी लोगों का इंतजार रहेगा। Thank you so much, very very thank you, thank you again, क्योंकि आज मैं खुश बहुत हूँ आप लोगों से। ठीक है, तो कल फिर मिलते हैं इसी टाइम आठ बजे। Thank you so much.